हेलो एब्रिवन वेरी गुड मॉर्निंग और आज हम डिसक्स करने जाने हैं 40 Most Important MCQ जो कि राजिस्तान जीके से जम्मंदित है और राजिस्तान की जितने भी एक्जामें उसमें क्वेशन पूछे गए हैं तो आए डिसक्स करते हैं 40 Most Important MCQ 41 Question है अनपूर्णा देवी किस राज परिवार की अराध्य देवी है कचवाह, शिशोदिया, राठोड या चोहान तो correct option है कचवाह वंच की तो अनपूर्णा देवी किस राज परिवार की अराध्य देवी है तो कचवाह option number 1 is correct एक्जाम में पूछा हुआ क्वेशन है आलो का निर्मान किसने करवाय था option number 1 is महाराजा जवारसी ने, महाराजा सूरज मलने, महाराजा बदनसी ने, महाराजा मानसी ने, correct option है महाराजा सूरज मलने राजिस्तान में गुड़लात योहार कब मनाय जाता है श्रावन शुकल अश्टमी को, श्रावन करश्ट अश्टमी को, चेत्र करश्टमी को या भादरपद शुकल अश्टमी को option number जो है वो चेत्र करश्टमी को third is correct 45 number question है रास्तान के कौन से शेत्र में चेत्र शुकल पंचमी को गुलाबी गणगोर मनाय जाती है तो अकसर question ये भी पूछा जाता है गुलाबी गणगोर कब मनाय जाती है तो first जो है हो है कि चेत्र शुकल पंचमी को कहां मनाई जाती है तो option है नादवारा, second है उदेपूर, third है बुंदी और fourth है जोदपूर correct answer इसका नादवारा 46 number question हिंदू पंजेंग के नुसार छोटी तीस कत्युहार किस माहा में मनाई जाता है श्रावन, चेत्र, वैशाक या बादरपत correct option है श्रावन 47 number है अजमेर जिले का कौन सा इस्तान कोडामार होली उससवेतू प्रसिद्ध है बिनाई, किशनगट, नसिराबाद या सांबर तो correct है इसका इबिनाई 48 number है होली के लगबग 15 दिन बाद कौन सा त्युहार मनाई जाता है तीज, हिंडोला, गणगोर या गुडला तो इसका जो correct option है वो है गणगोर सातू डितीज का पर्व मनाय जाता है बादरपत की करशन अस्तमी को, बादरपत करशन तृतिया को, चेत्रकरशन अस्तमी को या कार्थिक पुर्णिमा को correct option is बादरपत करशन तृतिया को कौन सा मिला वर्ष में दो बार आयोजित होता है तालचापर ब्यारन जिसके लिए प्रसिद्ध है वह है बाग, बालू, कृष्णमर्ग या जंगली सुवर कर्रेक्ट है इसका कृष्णमर्ग राजिस्तन में दर्रा ब्यारन कहां है जालावाड, सवाई मादोपूर, कोटा, अलवर तो कर्रेक्ट उप्षन जालावाड राजबाशा विभाग की स्तापना कब की गई थी 14 सितंबर 1909 को, 26 जनवरी 1950 को 5 अगस्त 1956 को या 25 जून 1995 को कर्रेक्ट उप्षन इस 25 जून 1995 को केवलादेव राश्टरी उद्यान राजज के किस जीले में स्तित है सवाई मादोपूर, अलवर, चूरू या भरतपूर कर्रेक्ट उप्षन इस भरतपूर उप्षन नमबर 4 इस कर्रेक्ट पूर्वी राजिस्तान के मध्य पूरू भाग की प्रधान बोली है रांगडी, ढूंडाडी, मेवाती या भागडी तो पूर्वी राजिस्तान की कहा है इनोंने तो कर्रेक्ट उप्षन है ढूंडाडी हवा माल का निर्मान करवाए था राजा मानसी ने, मिर्जा राजा जैसी है सवाई जैसी है या सवाई प्रतापसी है कर्यक्ट उप्षन है सवाई प्रतापसी है राजिस्तान में कपास का सरवाधिक उत्पादन कहा होता है पाली, बिकानेर, हनुमानगड या भिलवाडा राजस्तान की प्रमुक नगदी फसल है चुकंदर, कपास, मुंगफली या गन्ना तो इसका जो करेक्ट है वो है कपास निम्न में से आमेर के किस शाशक ने सरो प्रथम मुगलों के साथ संदी की थी इश्वरी सीह, बगवान दास, मांसी या भारमल आंसर इस भारमल कोटा या गंगा नगर करेक्ट आंसर है उदेपूर में और बहुत सी बार एक्जाम में के क्वेशन पुछे जा चुका है कि ये पठार कहां पिस्ती थे तो आप आंसर दे सकते हैं वीडियो को पोस करके कमेंट सेक्शन में आंसर लिगेंगे या आमेर तो इसका जो करेक्ट है वो है मारवाड जिपको अंदोलन बहुत ज़्यादा महत्पून है तो पता होना चाहिए कुमबल गट, नाक पहाड, सेर या अचल गट करेक्ट अप्शन सेर और उसकी उचाई 1567 मिटर है तो याद रखियेगा सागरमल कोपा का सम्मंद किस रियासत से है विकानेर, उदेपूर, जैसल मेर या किशन गट करेक्ट आंसर इस जैसल मेर भारत के कितने अन्य रज्जों की सीमा है राजस्तान से जुड़ती है ओप्शन है साथ, छे, पांच या चार करेक्ट आंसर इस पांच अरावली परवत की सरवोच दो चोटियां किस जीले में स्थित है सीकर, सीरोही, अजमेर या उदेपूर में प्राचिन काल में विकानेर को किस नाम से जाना जाता था मरू प्रदेश, मदस जनपद, जांगल देश या राजपूताना करेक्ट आंसर इस जांगल देश निम्नमेस से कौन सा शहर जैपूर से अधिक दूरी परिस्तित है मेवाड में प्रजमंडल अंदुलोन का संस्तापक कोन था जैनाराण व्यास, जमनाल बजाज, नैनुराम शर्मा, मनिककिलाल वरमा तरुन राजिस्तान समाचर पत्र के व्यवस्तापक थे जय नारायन व्यास अरजुनलाल सेठी, मनीलाल कोठारी या सागरमल तो correct answer is जय नारायन व्यास 56 का मिदान है उत्तर पूर्वी राजिस्तान, पश्चीमी राजिस्तान, दक्षीन राजिस्तान या पूर्वी राजिस्तान correct answer धक्षीनी राजिस्तान और प्रताबगडव बासवाड़ा के मद्य 56 गाउं या 56 नदी नालों के मेदान को 56 का मेदान कहा जाता है तो अक्सर ये एक्जाम में पूछा जाता है कि किसे कहा जाता है तो 56 गाउं या 56 नदी नालों का जो मेदान होता है उसे कहा जाता है 72 नमबर है निम्बू चना किसान अंदोलन हत्या कांट राजपताने की किस रियासत में हुआ जैपूर, मेवाड, भरतपूर या अलवर करेक्ट आंसर अलवर निम्ण में से कौन सा किला रावली परवत माला में स्थित नहीं है कुंबल गड, चितोड गड, नहार गड या गागरोन करेक्ट आंसर इस गागरोन मेवाड का बिजूलिया अंदोलन किसके नितरत में हुआ गुलाब चंद, विजैसी है पतिक, जमनालाल बजाज, केसरी सी है भारत करेक्ट आंसर विजैसी है पतिक उचाई की हिसाब से अरावली परवत की चूटियों का सही करम क्या आरे इस एक्जाम में भी पुछा हुआ क्योशन है और बहुत सारे एक्जाम में पुछा हुआ है उप्शन है, फर्स्ट सेर, जरगा, गुरुशिकर सेकंड है, गुरुशिकर, सेर, जरगा थर्ड है गुरु शिकर जर्गा सेर फूर्थ है गुरु शिकर अजल गल्ट और सेर तो correct है इसका गुरु शिकर सेर जर्गा इसकी trick भी होती है गुरु से दिल लगा गजर आशा को बनाए रखो तारा वाली उससे generally जो question है वो solo हो जाते हैं तो इसको ध्यान में रख्येगा और बहुत ही most important question है ये क्रम पता होना चाहिए question number 76 है आमेर का कच्वाह वंच अपने आपको किसका वंचज मानता है option है लक्षमान, लव, कुष या अव्वासुदेव तो correct answer है कुष का जिस राजपूत राजवंच ने स्वच्छा से अकबर का लोहा मानने में अगवाई की कच्वाह, हाड़ा, शिशोदिया या राठोड correct option is कच्वाह राजपूताने के किस राजज ने सरुपरतम अकबर के दिनता सुईकार की विकानेर, रण थंबोर, आमेर या मारवाड correct option है रण थंबोर राजपूतान के कूल शेत्रपल का कितना भाग, थार मरुस्तल के अंतरकत आता है 41%, 61%, 52%, 56%, correct option is 61% और आज का अंतीम क्यूशन है कि उदेनात परवत राजस्तान के किस जीले में स्तित है जैपूर, अजमेर, अलवर या सीकर तो correct answer है इसका अलवर उम्मित करता हूं वीडियो पसंद आए होगा 40 क्यूशन थे 40-40 क्यूशन के रोज हम से डिसकस करते हैं उम्मित करता हूं वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें आर एस मेंस से समंदित वीडियो आज जरूर अप्लोड होगा थैंक्यू थैंक्स अलाट फोर लिसनिंग जैहिन जैवारत